घर का भेदी Lanka ढाए, ये कहावत रामायण में विभीषण के लिए बोला गया था और ये आज भी लोगों के जहन में बैठा हुआ है। रामायण में रावण के खानदान में विभीषण ही एक ऐसा पात्र था जो कि धर्म के रास्ते पर था और मानो या ना मानो, लेकिन ये एक फैक्ट है कि अगर विभीषण राम के पक्ष में नहीं होता तो राम के लिए युद्ध जीत पाना मुश्किल ही नहीं बल्कि नामुमकिन जैसा था। लेकिन दोस्तों, हमें से ज्यादातर लोग विभीषण को रावण का छोटा भाई और राम के एक हितैषी के रूप में ही जानते हैं। विभीषण की पूरी कहानी अभी भी बहुत ही कम लोगों को पता है। आखिर रावण कुल में जन्म लेने के बावजूद भी विभीषण धर्म के रास्ते पर गया कैसे? क्या मजबूरी थी विभीषण की जिसकी वजह से उसने अपने ही राक्षस कुल का सर्वनाश करा दिया? और क्या विभीषण ने जो किया वो सही था या फिर गलत? और रावण के वध के बाद में आखिर विभीषण का हुआ क्या? चलिए आज के इस वीडियो में इन्हीं कुछ सवालों का जवाब जानने की कोशिश करते हैं।
विभीषण, जब तक तू जीवित रहेगा राक्षस जाति का विनाश होते ही रहेगा।
दोस्तों, रामायण के अनुसार विभीषण रावण का छोटा भाई था और Kumbhkarn मंझिला भाई। उन तीनों का जन्म राक्षस राजा विश्वा और उसकी पत्नी केकसी के घर में हुआ था। केकसी भी एक राक्षसी थी और रावण और Kumbhkarn के जन्म के बाद में उसको ब्रह्मा जी से वरदान मिला हुआ था कि उसका अगला पुत्र युद्ध में अजय होगा और वो धर्म और शास्त्रों का महान ज्ञाता होगा। और इसीलिए ब्रह्मा जी की वरदान की वजह से रावण कुल में जन्म लेने के बावजूद भी विभीषण धर्म और शास्त्रों का महान ज्ञाता था। वो हमेशा धर्म और न्याय की बात ही करता था और उसमें राक्षस जाति के कोई भी लक्षण नहीं थे। विभीषण बचपन से ही रावण और Kumbhkarn से बिल्कुल अलग था और एक बार जब तीनों भाइयों ने घोर तपस्या करके ब्रह्मा जी को प्रसन्न किया था, तब जहां पर रावण ने ब्रह्मा जी से अमरता का वरदान और Kumbhkarn ने इंद्रासन की बजाय निंद्रासन का वरदान मांगा था, वहीं पर विभीषण ने ब्रह्मा जी से हमेशा धर्म और न्याय के रास्ते पर चलने का वरदान मांगा था। और यही वो कारण था कि जिसकी वजह से विभीषण ने अंत अंत तक भी धर्म और न्याय का रास्ता नहीं छोड़ा, क्योंकि उसको ब्रह्मा जी का वरदान मिला हुआ था कि वो हमेशा धर्म और न्याय के रास्ते पर ही चलेगा। और इस तरह से जब विभीषण ने अधर्म के रास्ते पर चलने वाले अपने ही भाई रावण का साथ छोड़कर धर्म के रास्ते पर चलने वाले राम का साथ देने का फैसला लिया था, तब उस फैसले में उसकी पत्नी Sarama ने भी उसका साथ दिया, क्योंकि Sarama भी एक राक्षसी नहीं थी और वो भी धर्म और न्याय पर चलने वाली कन्या थी। लेकिन दोस्तों, बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जो कि विभीषण को गलत मानते हैं, क्योंकि उसने अपने ही कुल और अपने ही भाइयों के खिलाफ जाकर अपने पूरे खानदान का सर्वनाश करा दिया था। इसीलिए हम रामायण में Kumbhkarn और Meghnath के द्वारा विभीषण को बहुत ही बुरा भला कहते हुए भी देखते हैं। लेकिन दोस्तों, हम एक बात भूल रहे हैं कि विभीषण चाह कर भी अपने भाई रावण का साथ नहीं दे सकता था, क्योंकि उसको ब्रह्मा जी का वरदान मिला हुआ था कि वो हमेशा उसी का साथ देगा जो कि धर्म और न्याय के रास्ते पर होगा। और इसीलिए Lanka छोड़ने से पहले और राम का साथ देने से पहले उसने अपने भाई रावण को बहुत ही समझाने की कोशिश भी की थी कि राम और सीता स्वयं भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी का अवतार है और धर्म यही कहता है कि सीता को Ram को लौटा देना चाहिए। लेकिन रावण अपने घमंड में इतना मगरूर हो चुका था कि उसने भरी सभा में विभीषण को अपमानित करके वहां से निकाल दिया और जिसकी वजह से विभीषण के पास में कोई रास्ता ही नहीं बचा Ram का साथ देने के अलावा। और दोस्तों, Kumbhkarn भी रावण के जैसा अहंकारी और अधर्मी नहीं था और वो भी वेद और शास्त्रों का महान ज्ञाता था और इसीलिए युद्ध में जाने से पहले Kumbhkarn ने भी रावण को बहुत ही समझाने की कोशिश भी की थी कि वो जो कर रहा है वो धर्म के बिल्कुल खिलाफ है और Ram और सीता स्वयं भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी का अवतार है और धर्म यही कहता है कि सीता को Ram को लौटा देना चाहिए। लेकिन रावण ने Kumbhkarn की भी बात नहीं मानी थी और इस तरह से जब रावण की हठ और अहंकार की वजह से पूरे रावण कुल का सर्वनाश हो जाता है, तब जैसा कि Ram ने विभीषण को वचन दिया होता है कि रावण के मृत्यु के बाद में Lanka का राजा वे विभीषण को बनाएंगे और इसीलिए रावण के वध के बाद में Lanka का राजा विभीषण को बना दिया जाता है, जिसके बाद विभीषण Lanka में एक धर्म राज्य की स्थापना करते हैं। लेकिन दोस्तों, बहुत सारे लोग ये भी मानते हैं कि रावण भी अपनी जगह पर बिल्कुल सही था और उसको भी पता था कि Ram और सीता स्वयं भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी का अवतार है, लेकिन फिर भी उसने अपने पूरे कुल का Ram के हाथों इसीलिए वध करवा दिया ताकि किसी ऐरे गहरे के हाथों मरने से अच्छा स्वयं भगवान विष्णु से मृत्यु प्राप्त करके सारे के सारे राक्षस कुल मुक्त हो जाए और उनको स्वर्ग की प्राप्ति हो। और इसीलिए जब रावण का वध होता है और रावण का सिर कटकर धरती पर गिरने लगता है, तब रावण भी गिरते वक्त Ram का नाम लेते हैं, क्योंकि उनको भी पता होता है कि Ram स्वयं भगवान विष्णु का अवतार है। तो बस ये था दोस्तों आज का हमारा वीडियो विभीषण के बारे में। आपको वीडियो कैसी लगी अपना ओपिनियन नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।